हेलो स्टूडेंट, चलिए स्टार्ट करते हैं आगे के क्वेश्चन के साथ। 15 तक के क्वेश्चन हम लोगों ने पिछली वीडियो में कर लिए थे admission के। अब 16 नंबर क्वेश्चन पर आ गए हैं चैप्टर नंबर 5 के। Gautam and Yashica are partner sharing profit and losses in the ratio three ratio two. They admit Asma into partnership. Gautam gives 1/3 of his share while Yashica gives 1/10 from his share to Asma. तो यहाँ पर Gautam 1/3 शेयर दे रहा है और Yashica 1/10 शेयर दे रही है आशमा को। Calculate new profit sharing ratio and sacrificing ratio. तो चलिए देखते हैं किस तरह से करना है इस क्वेश्चन को। तो बच्चे देखिए, यहाँ पर सबसे पहले हमारे पास जो दोनों partner हैं, एक है Gautam और Yashica. इन दोनों का जो profit-sharing ratio हमारे पास गिवन है वो रेशियो है थ्री रेशियो टू। अब Gautam की सेक्रीफाइस की बात करते हैं पहले। तो Gautam का जो सेक्रीफाइस होगा यहाँ पर, Gautam का सेक्रीफाइस है बच्चे, वो अपने शेयर में से 1/3 शेयर दे रहा है, अपना शेयर, यानी इसका अपना शेयर कितना है थ्री अपॉन फाइव, उसमें से ये 1/3 शेयर नए partner के लिए निकाल रहा है, इसका मतलब थ्री अपॉन फिफ्टीन। तो ये इसका sacrificing ratio हो गया। दूसरी तरफ अगर आप Yashica को देखो, Yashica का अगर आप सेक्रीफाइस को समझें तो Yashica 1/10 शेयर दे रही है अपने शेयर में से, यानी वहां पर जो हमारे पास क्वेश्चन है उस क्वेश्चन में हमें उसका sacrificing ratio बता दिया गया है। चलिए, तो ये तो हो गए इनके sacrificing ratio की बात। अब इनके नए profit-sharing ratio क्या होंगे बेटा, देखिए जब Gautam का आप न्यू शेयर निकालेंगे तो Gautam का न्यू शेयर यानी उसका जो ओल्ड शेयर था थ्री अपॉन फाइव, उसमें से माइनस कर देंगे इसका सेक्रीफाइस थ्री अपॉन फिफ्टीन को, तो इससे हमारे पास जो आंसर आएगा उसको सॉल्व कर लेते हैं। फिफ्टीन, नाइन माइनस थ्री, तो ये हो जाएगा बेटा सिक्स अपॉन फिफ्टीन। इसको फर्दर आप थ्री से डिवाइड कर सकते हैं तो टू अपॉन फाइव। तो ये हो गया हमारे पास Gautam का न्यू शेयर। इसी तरह से Yashica का नया शेयर निकाल लेते हैं पहले। तो Yashica's न्यू शेयर कितना होगा बेटा, नहीं, Yashica का पहले का जो शेयर था वो टू अपॉन फाइव था, उसका सेक्रीफाइस हमें गिवन है वन टेन, तो यहाँ पर Yashica का शेयर भी निकल करके आ जाएगा, तो ये हो जाएगा ten four minus one that is three upon ten. ये हो गया Yashica का न्यू शेयर। अब Asma का शेयर कितना होगा, जो न्यू partner है Asma, तो Asma का जो शेयर यहाँ पर बन के आ जाएगा, जितना जितना Gautam और Yashica ने सेक्रीफाइस किया बेटा, वही ये वाला जो सेक्रीफाइस है यहाँ पर थ्री अपॉन फिफ्टीन और वन अपॉन टेन, यही तो शेयर इसको मिलेगा Asma को। तो Asma का जो शेयर होगा वो three upon fifteen plus one upon ten, जो कि इन दोनों ने सेक्रीफाइस किया था, वो Asma को मिल जाएगा। तो Asma का जो शेयर हो गया वो हो गया थर्टी, एलसीएम लेकर के आप निकाल सकते हो इसको, और ये हो जाएगा आपका नाइन, नाइन अपॉन थर्टी, राइट। तो चलिए, तो यहाँ पर हम लोगों ने इसका निकाले और इसको फर्दर अगर आप इसको और डिवाइड करेंगे थ्री से तो थ्री अपॉन टेन पर आ जाएंगे। तो ये हो गया हमारे पास Asma का भी नया शेयर। अब तो इनका जो नया profit-sharing ratio होगा, क्योंकि यहाँ डिनोमिनेटर यहाँ पर दोनों के टेन है और यहाँ पर भी हम टेन कर देते हैं, तो उसको उसके लिए हम यहाँ से टू से मल्टीप्लाई करेंगे, सॉरी टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा फोर अपॉन में टेन। तो इनका जो नया रेशो हो गया वो हो गया four ratio three ratio three. तो ये हो गया इस क्वेश्चन का आंसर बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number 17। A, B and C are partner sharing profit in the ratio 2 to 1. D is admitted as new partner for 1/6 share. C will retain his original share. Calculate the new profit sharing ratio and sacrificing ratio. तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है बेटा, ये भी ऑलरेडी हमारे पास इनका रेशियो दे रखा है। डी का जो शेयर होगा वो 1/6 शेयर होगा। बस यहाँ पर एक छोटी सी बात ये बोलेगी कि सी जो कि एक एग्जिस्टिंग partner है वो अपने शेयर को रिटेन करना चाहता है, वो अपने शेयर में से कुछ भी नहीं दे रहा है डी को। तो यहाँ पर इसके शेयर में कोई चेंज नहीं है, बाकी जो भी सेक्रीफाइस होगा वो ए और बी का होगा। तो चलो देखते हैं इस क्वेश्चन में किस तरह से हमें आंसर को निकालना है। तो बच्चे यहाँ पर जो हमारे तीनों partners हैं उनके पहले रेशियो मेंशन कर देते हैं, ए बी और सी का। ए बी और सी का जो profit-sharing ratio गिवन, गिवन है हमारे पास वो 2 2 1 है। तो यहाँ पर इनका ये ओल्ड रेशियो है, और जो डी आ रहा है, डी का जो शेयर हमें यहाँ पर वो भी गिवन है, वो है 1/6 शेयर। तो 1/6 शेयर के लिए डी आ रहा है। तो अब हमें यहाँ पर ये जानना पड़ेगा कि कितना कितना सेक्रीफाइस ए बी कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, तो लेट कर लेंगे प्रॉफिट को, लेट प्रॉफिट इज 1। अब इसमें हमें देखना है कि रिमेनिंग शेयर कितना बचता है जो कि हमारे ओल्ड partner के बीच में बचेगा। तो रिमेनिंग शेयर 1 माइनस 1/6 तो हमने दे दिया बेटा डी को। अब क्योंकि यहाँ सी भी अपने original share को ही रिटेन करना चाहता है, तो यानी सी भी कुछ सेक्रीफाइस नहीं कर रहा, तो हम उसको भी पहले इसमें से दे देंगे। तो यानी 1/5 जो उसका पहले से शेयर है वो भी यहाँ से वो ले लेगा, राइट। तो यहाँ पर डी और सी को शेयर देने के बाद जो बच गया शेयर वो कितना बच गया बेटा, वो बच गया बेटा हमारे पास 30 minus five minus six that is nineteen upon thirty. अब मेरे पास रिमेनिंग शेयर जो बचा है वो नाइनटीन अपॉन थर्टी, और ये किस में बटेगा, ये ए और बी में बटेगा। अब ए और बी में किस तरह से बटेगा बेटा, ए और बी में तो सेक्रीफाइसिंग रेशियो में बटना चाहिए। तो इनका जो सेक्रीफाइसिंग है वो कितना है, अगर आप देखें ए और बी तो इन दोनों का क्योंकि सेम profit-sharing ratio, तो इनका जो सेक्रीफाइसिंग रेशियो है वो भी सेम हो जाएगा। तो यहाँ पर जो इनका सेक्रीफाइसिंग है वो भी इक्वल है। तो इसीलिए इस पर्टिकुलर अमाउंट को, ये जो हमारा शेयर बच गया इसको ये इक्वली डिवाइड कर लेंगे, आपस में डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे। तो एज न्यू शेयर अब यहाँ पर क्या आ जाएगा, ए का जो नया शेयर निकल करके आ जाएगा बेटा नाइनटीन अपॉन थर्टी में से ये हाफ शेयर ले लेगा ए, जिसका मतलब इसको मिल गया नाइनटीन अपॉन सिक्सटी। इसी तरह से बी की बात करते हैं तो बी का जो नया शेयर होगा वो nineteen upon thirty one, one upon two, that is again nineteen sixty आ जाएगा। तो यहाँ पर इन दोनों ने अपना इस शेयर को बांट लिया आपस में अपने सेक्रीफाइसिंग रेशियो जो कि इक्वल है यहाँ पर।
अब सी का जो शेयर होगा बेटा, सी का जो न्यू शेयर होगा, क्योंकि सी कुछ भी सेक्रीफाइस नहीं करना चाह रहा है तो उसका जो पहले से शेयर था वो वन फिफ्थ था, मुझे यहाँ पर 12 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 12 से मुझे यहाँ पर इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो 12 अपॉन सिक्सटी आ जाएगा बेटा। और इसी तरह से डी का शेयर भी देख लेते हैं, क्योंकि डी यहाँ पर वन सिक्स्थ शेयर किया जा रहा था, तो इसको मुझे 10 से मल्टीप्लाई करके इसके डिनोमिनेटर को 60 करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा 10, राइट। तो इसका मतलब जो इनका नया profit-sharing ratio हो जाएगा बेटा, न्यू रेशियो इनका क्या हो गया, न्यू रेशियो हो गया 19 19 12 10, ये इनका नया profit-sharing ratio है। और अगर sacrificing ratio को देखें तो ए और बी ही सेक्रीफाइस कर रहे थे, तो इनका जो sacrificing ratio था वन रेशियो वन था बेटा, तो ये इक्वल रेशियो में सेक्रीफाइस कर रहे थे। तो चलिए ये भी हो गया हमारा question number 17 का आंसर। Question number 18 की तरफ बढ़ते हैं बेटा। Question number 18 है बेटा, Amit and Vidya are partner sharing profit in the ratio three ratio two. They admit Chintan into partnership who acquires 1/5 of his share from Amit. तो देखिए यहाँ पर लैंग्वेज को बहुत ध्यान से समझना बेटा। यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि चिंतन जो नया partner है वो अपने शेयर का 1/5 शेयर अमित से लेगा and 425th share from Vidya, और विद्या का शेयर लेगा, विद्या से 425th share लेगा। तो यहाँ पर दो अलग-अलग बातें बोली गई हैं। Calculate new profit sharing ratio and sacrifice. तो हमें सबसे पहले यहाँ पर इस क्वेश्चन को एक बार बहुत जरूरी है समझना। तो एक बार पहले क्वेश्चन समझ लेते हैं, फिर इसका सॉल्यूशन आपको समझ में आएगा। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, यहाँ पर हमारे पास तीन partners हो गए। अब एक तो अमित है, एक थी विद्या और एक नया partner आ गया चेतन। ठीक है, अब क्वेश्चन हमें कहां पर कंफ्यूज कर रहा है, क्वेश्चन ये कह रहा है कि ये जो भाई साहब है चेतन, ये जितना भी शेयर ले रहे हैं, अभी नहीं मालूम कितना शेयर ले रहे हैं, लेकिन अपने शेयर में से, इनका अपने शेयर में से वो 1/5 शेयर अमित से लेने वाला है। यानी चलो मैं इसका एक शेयर मान लेता हूं, पहले मान लेते हैं इसका शेयर 1 रुपीस है। ठीक है, तो अगर इसका शेयर 1 का है तो इस 1 में से 1/5 शेयर ये किससे ले रहा है, ये 1/5 शेयर ले रहा है अमित से। ठीक है, अपने शेयर का 1/5 ले रहा है, लेकिन अभी तक हमें ये नहीं मालूम कि इसका एक्चुअल शेयर कितना है। तो हमें तो सबसे पहले अमित का सेक्रीफाइस निकालने से पहले अब हमें चिंतन का शेयर निकालना पड़ेगा। तो पहला तो कॉम्प्लेक्सिटी यहां पर यह हो गया। दूसरी बात जो इसने बोली कि बाकी का बचा हुआ शेयर, देखो अगर एक रुपए के शेयर में से अगर 1/5 इसका शेयर है तो बाकी का जो भी शेयर होगा वो इसको कहां से मिलेगा, विद्या। और क्वेश्चन ने हमें ये बोला कि विद्या अपने शेयर में से 425th share चेतन को देने वाली है। ठीक है, तो विद्या का 425th share किसको मिलेगा, चेतन को मिलेगा, जबकि चेतन के शेयर का 1/5 वो अमित से लेगा। तो यहां पर ये कंफ्यूजन है बेटा, समझ में आ रही है बात, क्या कंफ्यूजन है, फिर से समझ लो। चेतन जो शेयर लेने वाला है वो अपने शेयर में से, यानी चेतन के शेयर का 1/5 ए का सेक्रीफाइस होगा, जबकि विद्या का सेक्रीफाइस हमें ऑलरेडी गिवन है। विद्या अपने शेयर में से 425 दे रही है, तो विद्या का सेक्रीफाइस तो हमें गिवन है, लेकिन अमित का सेक्रीफाइस निकालने के लिए मुझे पहले चेतन के शेयर तक पहुंचना पड़ेगा, क्योंकि अमित चेतन के शेयर का ही वन फिफ्थ शेयर सेक्रीफाइस करने वाला है। तो चलिए इसको समझते हैं कि कैसे पूरा सॉल्व करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लिख लेते हैं अमित और चेतन, अमित और विद्या का, अमित एंड विद्या का शेयर कितना है। तो इनका शेयर है थ्री रेशो टू, राइट। अब हमें यहाँ पर देखो क्वेश्चन ने क्या बोला, क्वेश्चन ने हमें बोला कि चिंतन एक्वायर्स, चेतन, Chintan acquires one fifth of his share, यानी वो अपने शेयर का, यानी चिंतन अपने शेयर का वन फिफ्थ किससे ले रहा है, वो अमित से ले रहा है, फ्रॉम अमित, वो अमित से ले रहा है। तो एक बात तो उसने ये बोली। तो चलो जैसे हमने अभी इस एग्जांपल में माना कि चेतन का शेयर बना, यहाँ पर भी यही ले लेते हैं। तो सो अगर चेतन का शेयर वन है, मान लेते हैं चेतन का शेयर वन है, तो इसमें से वन फिफ्थ शेयर कौन देगा, इसके शेयर का वन फिफ्थ कौन देगा, अमित देगा। तो बाकी का बचा हुआ शेयर कितना हुआ इसका, बाकी का सर फोर फिफ्थ हो गया। तो ये जो फोर फिफ्थ है वो इसको कौन देगा, वो सर विद्या दे देगी, फ्रॉम विद्या। तो ये इसको विद्या से मिल जाएगा। यहां तक समझ में आ गया कि चिंतन के शेयर का वन फिफ्थ अगर अमित देगा तो बाकी बचा हुआ शेयर कौन दे रहा है, विद्या। अब क्वेश्चन ने हमें क्या बोला, क्वेश्चन ने बोला कि विद्या अपने शेयर का फोर ट्वेंटी फिफ्थ दे रही है। तो इसका मतलब क्या समझे कि अगर चिंतन का जो फोर फिफ्थ शेयर है, ये बात कर रहा हूं मैं चिंतन के शेयर की, अगर चिंतन का फोर फिफ्थ शेयर, या मैं लिख लेता हूं फोर फिफ्थ ऑफ चिंतन, ठीक है, तो चिंतन का जो फोर फिफ्थ शेयर है उस फोर फिफ्थ शेयर को हम अगर मान लूं इक्वल है four upon twenty five from Vidya, यही मतलब हुआ इसका, जो इसको विद्या से फोर ट्वेंटी फिफ्थ मिल रहा है वो और चिंतन का फोर फिफ्थ शेयर एक ही बात है। चलिए अब यहां तक समझ में आ गया मुझे। अब इसके बाद मुझे क्या करना है, अब मुझे चिंतन का शेयर फाइंड आउट करना है। सबसे पहले तो मुझे चिंतन का शेयर फाइंड आउट करना पड़ेगा, तभी मैं अमित के सेक्रीफाइस तक पहुंच पाऊंगा बेटा। तो देखो चिंतन का शेयर कितना होगा, तो देखो तो चिंतन शेयर, अब ध्यान से देखो बेटा, चिंतन का शेयर अभी तक चिंतन का कितना शेयर मुझे कंफर्म हुआ है, चिंतन का अभी तक मुझे कितना शेयर कंफर्म हुआ है, मुझे अभी तक सिर्फ जो विद्या ने इसको शेयर दिया वो कंफर्म हो गया कि इसके पास कितना आ गया। तो विद्या से इसके पास कितना आ चुका है, फोर अपॉन ट्वेंटी फाइव आ चुका है, फोर अपॉन ट्वेंटी फाइव आ चुका है, जो कि चिंतन के टोटल शेयर का फोर फिफ्थ है, ठीक है ना। तो अभी तक जो चिंतन को मिला है वो विद्या से मिला है फोर ट्वेंटी फिफ्थ, ये मुझे कंफर्म हो गया कि इतना तो मिल गया विद्या से, फोर ट्वेंटी फिफ्थ ये विद्या से मिल गया, जो कि चिंतन के शेयर का पूरा हिस्सा तो नहीं है, कुछ हिस्सा तो इसमें अभी अमित ने भी देना है। तो ये कितना हिस्सा है, फोर फिफ्थ है चिंतन के शेयर का। तो अगर मुझे चिंतन के शेयर का पूरा हिस्सा जानना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको रेसिप्रोकल करना पड़ेगा फाइव अपॉन फोर से।
आ रही है बात समझ में? नहीं आ रही? चलो इसको एक और एग्जांपल के साथ समझाता हूँ। देखो अगर मैं आपसे बोलूं, अगर मैं आपसे बोलूं किसी भी वैल्यू का, किसी भी वैल्यू का 25% से 20 है, किसी भी वैल्यू का, वो वैल्यू क्या है मुझे नहीं मालूम अभी, ठीक है, वो वैल्यू मुझे नहीं मालूम। मैंने ये बोला किसी भी वैल्यू का अगर 25% 20 है तो फाइंड आउट द वैल्यू। तो आप क्या करोगे बेटा, अगर इस 25 को मैं 1/4 बोलूं तो गलत तो नहीं है, 25 या 1/4 एक ही बात है, ठीक है। तो अब मुझे क्या करना है, 25% अगर किसी भी वैल्यू का 20 है तो वो वैल्यू क्या है जिसका ये 20 है, यही मतलब हुआ। तो आप क्या करते हो, इस 20 इंटू अब वन अपॉन फोर था तो यानी फोर अपॉन वन कर देंगे तो मेरे पास क्या आ जाएगा बेटा, 80, यानी 80 का 25% 20 हुआ, यही मतलब हुआ ना। तो यहां पर भी वही हो रहा है। तो बताओ बेटा, आप बताओ मुझे अब कितना आ गया चिंतन का शेयर, 20/100, या फिर इसको मैं कह सकता हूँ 1/5, राइट। तो चिंतन का शेयर 1/5 निकल के आ गया बेटा, ठीक है। अब देखो आगे, अब आगे देखो, अब Amit का शेयर निकालने में कोई मुश्किल नहीं होगी हमें। Amit का सेक्रीफाइस, सॉरी Amit का सेक्रीफाइस क्या होगा, Amit का सेक्रीफाइस होगा जो चिंतन का शेयर है 1/5, उसमें से वो 1/5 ले रहा है, ठीक है ना। तो चिंतन के शेयर का 1/5 Amit सेक्रीफाइस करने वाला है, तो इसका मतलब जो Amit का सेक्रीफाइस हो गया 125 हो गया। तो ये तभी निकाल सकता था मैं जब मैं इस वैल्यू तक पहुंचता, राइट। तो Amit का सेक्रीफाइस आ गया। विद्या का सेक्रीफाइस तो मुझे पहले से दे रखा है, तो विद्या का सेक्रीफाइस तो मुझे ऑलरेडी गिवन है, वो कितना है, 4/25। तो ये तो मुझे पहले से गिवन है। अब मुझे इनके नए profit-sharing ratio पर पहुंचना है। तो देखो अब सबसे पहले बात करते हैं Amit की। तो Amit न्यू शेयर कितना हो जाएगा, Amit का न्यू शेयर कितना हो गया बेटा, Amit का जो ओल्ड रेशो था, Amit का जो ओल्ड शेयर था वो 3/5 था, वो 3/5 था, तो यहाँ पर लिख लेते हैं 3/5 माइनस इसमें से उसका सेक्रीफाइस कितना है 1/25, तो इससे आपको Amit का शेयर मिल गया बेटा। तो Amit का शेयर कितना हो गया यहाँ पर 25, 15 माइनस 1 दैट इज 14/25। तो ये हो गया Amit का न्यू शेयर। इसी तरह से विद्या की बात कर लेते हैं। विद्या का जो न्यू शेयर होगा बेटा वो कितना होगा, विद्या का पहले से था 2/5, माइनस कर देंगे इसका जो सेक्रीफाइस है 4/25, तो इससे मुझे विद्या का शेयर भी मिल जाएगा। तो ये आ गया 25, 10 माइनस 4, 10 माइनस 4 दैट इज 6/25। तो ये हमारे पास विद्या का शेयर आ गया। और अभी अभी हम लोगों ने चेतन का, चेतन, चैतन्य, सॉरी, चैतन्य, चैतन्य का भी हमने शेयर निकाल लिया है बेटा। तो चैतन्य का शेयर हमने कितना निकाला था, 1/5 निकाला था। डिनोमिनेटर्स को सेम करना है तो मुझे इसको 5 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, राइट। तो आ गया 5/25। तो ये हो गया बच्चे इनका नया profit-sharing ratio. तो क्या निकल गया नया profit-sharing ratio इनका, 14 6 five, fourteen six five इनका नया profit-sharing ratio निकल गया बेटा। तो आई होप आपको बेटा ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगर किसी भी तरह का कोई डाउट होता है इस क्वेश्चन में तो प्लीज़ लेट मी नो, मुझे आप कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हो किसी भी पॉइंट को अगर आप क्लियर करना चाहें तो मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा बच्चे। चलिए आज के लिए वीडियो में इतना ही बेटा, अगले वीडियो में हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। Thank you very much.